तो सभी को गुड मॉर्निंग। तो आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा एक रिक्वायरमेंट के बारे में। तो ये जो रिक्वायरमेंट है वो देख सकते हैं कि ये बैंकिंग की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। और ये जो है मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। जो भी कैंडिडेट ग्रेजुएशन, आईटीआई या डिप्लोमा किए हुए हैं वो इस फॉर्म को बिल्कुल भर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग पूरे इसके नोटिफिकेशन को डिस्कस करते हैं। जैसा कि देख सकते हैं कि इसमें दिया हुआ है advertisement of recruitment for 896 post of banking assistant, clerk and computer operators की और 1358 post of society manager in 35 district central cooperative banks of Madhya Pradesh, ठीक है। यानी आठ सौ छियानवे पोस्ट निकाला गया banking assistant, clerk and computer के लिए, ऑपरेटर्स के लिए, और तेरह सौ अंठावन पोस्ट निकाला गया सोसाइटी मैनेजर के लिए पैंतीस डिस्ट्रिक्ट्स के लिए, ठीक है। कॉर्पोरेट कॉर्पोरेटिव बैंक्स के लिए ये निकाला गया है इस पोस्ट को, ठीक है। जैसा कि इसमें देख सकते हैं कि opening date of submission of online application, online form जो भरने की डेट है वो 26 नवंबर 2022 से शुरू हो चुकी है। और इसकी जो last date of submission of online application, last date जो अंतिम डेट रख, तिथि रखा गया है वो 25 दिसंबर 2022 रखा गया है। बात करें इसके एप्लीकेशन फ़ीस की, तो इसकी जो एप्लीकेशन फ़ी है वो 500 रखी गई है for general OBC EWS candidates के लिए, और ढाई सौ रुपये रखी गई है एससी एसटी और पीएससी कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। प्लस इस पर अठारह परसेंट का जीएसटी लागू किया जाएगा। और ये जो फ़ी है वो नॉन रिफंडेबल है, जो भी फॉर्म अप्लाई करेंगे, जो फ़ी पेड करेंगे तो वो रिफंड नहीं की जाएंगे, ठीक है। तो ये सभी बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। जो भी बच्चे ग्रेजुएशन किए हुए, आईटीआई किए हुए या फिर डिप्लोमा किए हुए, कंप्यूटर कोर्स किए हुए वन ईयर के लिए, वो इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। देख सकते हैं कि इसमें date of downloading of e call letters, online जो एग्जामिनेशन ली जाएंगी आपके, उस डेट के सात दिन के अंदर आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा जब डेट निकलेगा। और इसकी जो रिजल्ट है देख सकते हैं कि date of declaration of result of online examination की, तो वो अराउंड टेन डेज़ में निकाल दी जाएगी आपकी रिजल्ट जब एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, आफ्टर टेन डेज़, ठीक है। आगे देखते हैं कि इसमें क्या क्या पोस्ट देख सकते हैं कि नेम ऑफ the post दिया हुआ है banking assistant, clerk, computer operator and society manager के लिए। तो पहला है कंप्यूटर क्लर्क कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए 503 पोस्ट है, जिसमें देख सकते हैं कि एससी, एसटी और ओबीसी में बांटा गया पोस्ट को, और ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है, ठीक है। अगला दूसरा पोस्ट है संविदा की, जिसमें 117 सीटें हैं, जिस इसको भी अलग अलग कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दिया गया है मेल और फीमेल में, एससी, एसटी, ओबीसी में। और सोसाइटी मैनेजर के लिए भी एक सौ उनहत्तर सीटें रखी गई है, ठीक है, जिसको अलग अलग बांट दिया गया है, इसमें साफ दिया हुआ है, ठीक है। इसमें देख सकते हैं कि इसमें भी दिया हुआ है कंप्यूटर ऑपरेटर और सोसाइटी मैनेजर की, जिसमें कि 223 सीटें हैं, जिसमें अनरिजर्व्ड के लिए रखा गया 223 सीटें, ठीक है, जिसको अलग अलग कैटेगरी है, सभी कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। संविदा के लिए तिरपन सीटें हैं और सोसाइटी मैनेजर के लिए 1189 सीटें हैं, जिसको सभी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। कोई भी कैटेगरी को हो, चाहे OBC, SC, ST, general, EWS candidate, physically handicapped, सभी के लिए इस इन सीटों को रखा गया है, ठीक है। आगे हम लोग बात करेंगे, देख सकते तो अब हम लोग जानेंगे इसके क्वालिफिकेशन के बारे में। तो पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन क्या क्या है इसमें देख सकते हैं कि जैसे कलर कंप्यूटर ऑपरेटर और संविदा के लिए ग्रेजुएशन दिया हुआ है, ठीक है, और उसको हिंदी और इंग्लिश की भी जानकारी होनी चाहिए टाइपिंग के लिए, ठीक है। और इसमें साथ साथ देख सकते हैं कि वन ईयर का computer diploma course from any one of the following recognise institute से, किसी भी इंस्टीट्यूट से कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स होने चाहिए, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है। सोसाइटी मैनेजर के लिए देखिए दिया हुआ है, ठीक है, जैसे कि diploma from any university recognise by UGC. तो ये पूरा नोटिफिकेशन दी हुई है, ये क्वालिफिकेशन है, ठीक है, जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई कीजिएगा। अब देख सकते हैं कि इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है, जैसे फीमेल कैंडिडेट्स के लिए फाइव ईयर्स का रिलैक्सेशन है और scheduled caste S C S T के लिए फाइव ईयर्स का रिलैक्सेशन है, ठीक है। और जो कैंडिडेट एमपी स्टेट से बिलोंग करते हैं उनके लिए फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन है कॉर्पोरेट बैंक के लिए, और फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन दिया हुआ है, ठीक है। इसमें एज में विशेष छूट भी दी गई है, ठीक है। इसमें देख सकते हैं कि पेमेंट जो फ़ी ली जाएंगे उन उसकी जो मोड रखा गया है वो ऑनलाइन मोड है। ऑनलाइन मोड के द्वारा आप पेमेंट फ़ी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आगे नोटिफिकेशन को देखेंगे तो इसमें देख सकते हैं डाउनलोड ऑफ ई कॉल लेटर। तो जैसे कि मैंने बताया कि फॉर्म फिलअप करने के बाद जब एग्ज़ाम डेट आएंगे उससे सात दिन पहले आप लोगों को एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा, दे दिया जाएगा, ठीक है। इसमें देख सकते हैं कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन किस किस सब्जेक्ट की होंगी, तो देख सकते हैं कि नेम ऑफ द टेस्ट दिया हुआ है, जैसे कि रीजनिंग में 40 क्वेश्चन होंगे 40 मार्क्स के, कंप्यूटर नॉलेज के लिए 40 क्वेश्चन होंगे कंप्यूटर से वो 40 मार्क्स के होंगे, जनरल अवेयरनेस यानी जीके के लिए 40 क्वेश्चन होंगे 40 मार्क्स के, और इंग्लिश से 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 40 मार्क्स के, और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए 40 क्वेश्चन होंगे 40 मार्क्स, यानी total number of question two hundred और total number of marks two hundred के लिए, ठीक है। और सब में टाइम ड्यूरेशन दिया हुआ 120 मिनट्स आपको 200 क्वेश्चन के लिए दिया जाएगा, एक सौ पच्चीस बीस मिनट में आपको 200 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो ये थी बैंक की रिक्वायरमेंट एक बहुत ही अच्छी। तो जितने भी व्यूअर्स हमारे वीडियो को देख रहे हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह के लेटेस्ट Jobs के अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। Thank you.